So good morning everyone, I welcome you all to Let's Crack UPSC CSE. So आज के जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनको डिस्कस करते हैं। पहला टॉपिक है अमेजन और फ्यूचर रिलायंस डील के बारे में। नेक्स्ट है आपका लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म जो कि आपके जीएस पेपर थ्री से रिलेटेड है। म्यांमार पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी के रीजंस जो है that we will understand. Protest in India और यूएसए को कंपेयर किया गया वॉशिंगटन कंसेंसस के बारे में। आखिर में I will give you the mains question. So this session is presented by me, my name is Saurabh Pandey. Unacademy में आप मुझसे जुड़ सकते हैं। मेरा करंट अफेयर का कोर्स 3rd Feb से शुरू हो रहा है। इसके अलावा agriculture optional I am taking. March में आपका आईआर और साइंस टेक का कोर्स प्रीलिम्स के लिए लॉन्च होगा। और भी बहुत सारे इंडिविजुअल कोर्सेस हैं, बैच कोर्सेस, आप इनका हिस्सा बन सकते हैं। ये सारे कोर्सेज करने के लिए आपको Unacademy dot com, Unacademy learning app download करना है, UPSC CSE select करना है, फिर आप ऑप्शनल और जीएस दोनों का ही सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। Use the code SPLIVE. If you are using the code SPLIVE, जो अमाउंट है that amount will reduce by ten percent. आप मेरे कोर्सेज तो कर ही सकते हैं, साथ में दूसरे सभी कोर्सेज भी आपके लिए फ्री होंगे। तो शुरू करते हैं। पहला जो टॉपिक है Amazon wins Reliance as high court stays Future Reliance deal. ये एक ब्रीफ में एक पॉइंट है जो आपको ध्यान में रखना है। 2019 के अंदर अमेजन ने it has acquired certain stakes in Future Coupon in a deal that the e-commerce e-commerce firm says included a first right of refusal in any stake sale in Future Retail. तो अमेजन ने कुछ जो स्टेक एक्वायर किए थे future future coupon in Future coupons, और इस डील के अकॉर्डिंग अगर uh, है ना that Amazon Amazon के पास राइट था to refuse any stake sale, मतलब अगर फ्यूचर रिटेल से कोई भी स्टेक सेल किया जाता है तो अमेजन के पास राइट था टू रिफ्यूज़ that. अब यहाँ पे अगस्त 2020 के अंदर एक डेवलपमेंट हुआ और जिसके तहत फ्यूचर ग्रुप ने अनाउंस किया कि it has agreed to sell business, वो अपने बिजनेस को बेचने के लिए तैयार हो गए। It has agreed to sell business including its retail and wholesale operations to Reliance. Reliance को सेल करने के लिए तैयार हो गया और इस चीज़ को फिर अपोज किया गया अमेजन के द्वारा। और फिर Amazon it has approached Singapore International Arbitration Centre और उसके बाद उसके द्वारा जजमेंट दिया गया। फिर उसके खिलाफ हाई कोर्ट जाया गया। हाई कोर्ट ने भी जो सिंगापुर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन सेंटर ने जो जजमेंट दिया था एज़ पर विच जो फ्यूचर और रिलायंस की जो डील थी, फ्यूचर और रिलायंस की जो डील थी उसको आ, उसको स्टे कर दिया था। तो ये एक बेसिक डेवलपमेंट है इंटरनेशनल लेवल पे कंपनीज के बीच में जो टसल चलता है आ, उसका एक एग्जांपल है। नेक्स्ट देखते हैं। This is again related with GS paper three, left wing extremism, again a very important topic under GS paper three. So काफ़ी सारी ट्रेनिंग के बावजूद भी अगर देखा जाए तो बहुत समय से जो हमारी सीआरपीएफ है, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की अगर बात करें, बहुत सारे जो पर्सनल है 2009, 10, 2008 में they have been killed in in an attack by the Maoist और Naxalite. CRPF hit back with uh, uh, with certain steps and uh, it has neutralized around 200 uh, Maoist between 2009 and 2011. Still अभी इसके बावजूद भी देखा जाए तो काफ़ी सारे सजेशंस आपके आते हैं। ऑल्दो सीआरपीएफ स्लोली अगर देखा जाए तो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म के केस में सीआरपीएफ का जो अपर हैंड है it has forced the Maoist to be on run और सरेंडर, और बहुत सारे माओइस्ट मारे भी गए हैं, बहुत सारे माओइस्ट आपके सरेंडर भी uh, किए uh, किए हैं। लेकिन अभी हाल फिलहाल में एक असिस्टेंट कमांडर है, कमांडर है आईडी के एक्सप्लोजन की वजह से आ, वो मारे गए। तो यहाँ पे ज़रूरी यह है कि एक प्रॉपर इंटेलिजेंस शेयरिंग इंपॉर्टेंट हो जाती है। Intelligence setup in left wing extremism affected state, उस पर और भी इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर प्रॉपर इंटेलिजेंस शेयरिंग है तो कोई भी ऐसी कैजुअलिटीज़ को रोका जा सकता है। एक टर्म टर्म भी हमने पढ़ा था बूबी ट्रैप नाम से। बूबी ट्रैप क्या होता है कि गाड़ी अगर सपोज सिक्योरिटी फोर्सेस की जा रही है तो बूबी ट्रैप लगा दिया जाएगा एक ऐसा, तो गाड़ी उसके ऊपर से जैसी ही जाएगी तो या तो उसका टायर पंचर होगा, कुछ ना कुछ ऐसा होगा, सिक्योरिटी फोर्सेस वाले जैसे ही बाहर आएंगे उन पर अटैक हो जाएगा। तो बूबी ट्रैप एक we can say कि uh, एक स्टेप है जो लिया जाता है। साथ में uh, बहुत सारे दूसरे तरीके भी जो माओइस्ट हैं उनके द्वारा इस्तेमाल करते हैं, जिस वजह से जो हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उन्हें लॉस फेस करना पड़ता है। तो ज़रूरी क्या है, we need to improve the intelligence, intelligence improve करना है। कई सारी दूसरी चीज़ें जैसे बेल्जियन मेलिनॉइस डॉग्स का इस्तेमाल किया जा सकता है, जिसे आई आई ई डीज़ को आ, आ, तुरंत डिटेक्ट किया जा सकता है। ड्रोन्स का इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर ड्रोन्स हैं तो बहुत सारी चीज़ों को ऊपर से ही इमेज के थ्रू, वीडियो के थ्रू ऑब्जर्व किया जा सकता है। और साथ में जो टेक्निकल इंटेलिजेंस है उसको भी अपग्रेड करने की ज़रूरत है। CRPF personnel should stay in पक्का बिल्डिंग, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, because अगर नॉर्मल जो हट्स हैं उस पर अगर सीआरपीएफ पर्सनल्स वहाँ पे रहते हैं सो वहाँ अटैक होने के चांसेस भी काफ़ी है। तो आ, और आ, जो नॉर्मल टेम्प्रेरी स्ट्रक्चर्स हैं वहाँ पे प्रोटेक्शन के भी काफ़ी कम चांसेस होते हैं अटैक से। तो ज़रूरी क्या है, कंक्रीट बिल्डिंग्स क्रिएट की जाएँ और ये कंक्रीट बिल्डिंग्स में ही जो सीआरपीएफ है, सीआरपीएफ पर्सनल्स वो वहाँ पे डिप्लॉय हों और वहाँ पे वो रहें। दूसरा ये भी है कि अगर हम नॉर्मल स्ट्रक्चर का इस्तेमाल करते हैं तो वो जो वेदर्स अगर ख़राब होते हैं, कभी बारिश हो गई या और भी कोई स्थिति ख़राब होती है, तो उसमें भी काफ़ी सारी जो परेशानियां हैं सीआरपीएफ पर्सनल्स को फेस करनी पड़ती है। एक जो दूसरा इशू इशू है वो है फंड्स की कमी। अभी फ़िलहाल के लिए देखा जाए तो प्रोजेक्टेड डिमांड ऑफ रुपीज़ 114 करोड़ का जो डिमांड आपका किया गया था for construction of accommodation, but इसके खिलाफ भी 33 करोड़ ही असाइन किया गया। तो यहाँ पे ये भी है कि फंड प्रॉपर प्रोवाइड करना, responsibility of providing suitable accommodation, C A P F के जो बटालियंस हैं उन्हें प्रॉपर जो एकोमोडेशन है that need to be provided. CRPF has now undertaken this task on its own to has The work. तो ये ज़रूरी है। तो एकोमोडेशन वाले पॉइंट में टेक्निकल इंटेलिजेंस की बात करें, जो डॉग्स हैं उनका इस्तेमाल किया जा सकता है for the detection of IEDs, drones का इस्तेमाल आपका किया जा सकता है। नेक्स्ट देखते हैं US and India a tale of two sieges. ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका हो जाता है। Why this is important? Because एक अंडरस्टैंडिंग है। एक तो जो फार्मर्स uh, की बात करें तो उन्होंने रेड फोर्ट को जो कैप्चर कर लिया था ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जैन के दिन। सिमिलर केस आपका देखा जाए तो यूएसए के अंदर हुआ था, और यूएसए के अंदर अगर देखा जाए तो वहाँ पे आ, वहाँ पे जो डोनाल्ड ट्रंप के सपोर्टर थे उन्होंने वहाँ के पार्लियामेंट पर काफ़ी अटैक किया था, काफ़ी प्रॉपर्टी का भी लॉस हुआ था। तो ये दो डिफरेंट सिनारियोज हैं जो कि दो डेमोक्रेसीज पर विजिबल थी। इंडिया लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है, यूएस ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी है। इस कंटेक्स्ट में देखा जाए तो ये दो ही दो इवेंट दो डिफरेंट बातों को भी हाईलाइट कर रहे हैं। तो जनवरी सिक्स ट्वेंटी ट्वेंटी वन में US Capitol building was partially taken over by the violent mob. They attack law enforcement officers, public properties का भी उन्होंने नुकसान किया। कुछ दिन बाद twenty days later rally planned on Republic Day in India led to violence. वहाँ पे फार्मर्स जो है उन्होंने वायलेंस क्रिएट किया रेड फोर्ट में, highlighting the their protest against three laws. तो ये लॉ के बारे में हम लोगों ने बहुत डिटेल में हमने डिस्कस भी किया है about this farm laws. So जो कॉमन थ्रेड है between the sieges on the two major public buildings, एक तरफ रेड फोर्ट है और एक तरफ आपका यूएसए का जो पार्लियामेंट है, वहाँ जो एक तर, एक तरीके से वहाँ की जो मॉब है जिसने अटैक किया था। तो ये एक पॉइंट जो हाईलाइट कर रहा है that is collective vented collective vented its anger, मतलब जो लोग हैं लोगों ने अपने एंगर को एक्सप्रेस किया और ये चीज़ एक हाईलाइट की जा रही है as per the author. India की बात करें, इंडिया में जो एंगर का एक रीज़न है वो है जो लॉ है, जो लॉ पास पास किया गया है, जो तीन लॉज फार्म लॉज जिसे हम कह रहे हैं, ये तीन फार्म लॉज जो पास हुए हैं वो एक बड़ा रीज़न बन जाते हैं जिस वजह से लोगों का, ये फार्मर्स का जो एंगर देखने को मिला। यूएसए की बात की जाए तो वहाँ पे बहुत सारी स्टडी भी आई हैं जो कि कहा जा रहा है कि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके जो एक साइकोलॉजिकल मैनिपुलेशन करने की कोशिश की, एक इन्फॉर्मेशन स्प्रेड करने की कोशिश की कि जो इलेक्शंस हैं वो इलेक्शन प्रॉपर तरीके से नहीं हुए हैं, और इस वजह से जो लोग हैं, लोगों का जो एंगर है उसको भी एम्पलीफाई या इंक्रीज़ करने का प्रयास किया गया। दूसरी बात जो की जाए वो है कि सोशल मीडिया में भी डिस्टर्बिंग इमेजेस देखने को मिल रही हैं कि जो dark side of the rallies. एक तरफ देखो प्रोटेस्ट किसी भी डेमोक्रेसी का एक बेसिक पार्ट होता है, बट प्रोटेस्ट कैसा होना चाहिए ये भी इंपॉर्टेंट है। अगर वायलेंस का इस्तेमाल होता है कभी भी प्रोटेस्ट में तो ये एक रास्ता दे देते हैं एनफोर्समेंट एजेंसीज को आ, ऐसे प्रोटेस्ट को सप्रेस करने के लिए। तो ज़रूरी क्या है कि जब भी आपका प्रोटेस्ट हो वो प्रोटेस्ट नॉन वायलेंट वे में होना चाहिए। नेक्स्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हाईलाइट किया गया है कि जब हम डेमोक्रेसी की बात करते हैं तो डेमोक्रेसी के अंदर जो informal balance of power in the society है that need to be maintained.
Informal balance of in society ज़रूरी होता है, क्योंकि सोसाइटी को जब आप खुद स्टडी करते हो, सोसाइटी को जब आप खुद देखते हो, तो पूरी की पूरी सोसाइटी डिफरेंट फॉर्मेट में डिवाइडेड है, अलग अलग डिफरेंट आइडेंटिटीज़ के अलोंग ये जो सोसाइटी है वो सोसाइटी पोलराइज्ड है। तो डिफरेंट पोल्स ऑफ पावर जो विजिबल हैं विद इन द सोसाइटी, उनके बीच एक इनफॉर्मल बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज वायलेंस के चांसेस हमेशा से रहेंगे। सरकार को भी ज़रूरी है कि स्टेक हर एक जो पोल्स ऑफ पावर जो विजिबल है सोसाइटी के अंदर, हर एक पोल्स ऑफ पावर को प्रॉपर तरीके से बैलेंस किया जाए, उनके ग्रीवेंसेस को जो है वो एड्रेस किया जाए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो फेवरिंग और रिलीजियस और racial majority expressed through formal trapping of democratic practices, principal the institutions of elections. तो यहाँ पे देखो सिंपल सी बात यह है कि यहाँ पे माइनॉरिटी या मेजोरिटी बेस्ड ऑन नंबर्स पर हम नहीं जा सकते, लेकिन ज़रूरी यह है कि जो भी गवर्नमेंट हो डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन को जो रन कर रही हैं, उन्हें हर एक स्टेक होल्डर के कंसर्न को ध्यान रखने की ज़रूरी है। Institution of free press, free and fair elections, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Typically get degraded and devalued by the society in the process. यहाँ पे ये भी ज़रूरी, अगर कभी भी डिफरेंट जो पोल्स ऑफ पावर हैं, ये डिफरेंट पोल्स ऑफ पावर जो कि सोसाइटी के अंदर विजिबल हैं, अगर एक का प्रोमिनेंस बढ़ जाता है, एक की विजिबिलिटी बढ़ जाती है, तो कहीं ना कहीं अगर उसके खिलाफ कभी भी कोई स्टेप लिया जाता है या उस आ, उसके खिलाफ कुछ बोला जाता है as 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 by we can press we can say by the press itself, तो वहाँ पे कहीं ना कहीं जो बेसिक राइट्स हैं, जहाँ पे हम फ्री फेयर इलेक्शन की बात करते हैं, फ्री प्रेस की बात करते हैं, वो कहीं ना कहीं डिग्रेड या डीवैल्यूड हो जाता है by the society in the process. तो ज़रूरी क्या है, every stakeholder in the society, their opinion and certain things if done in a democratic manner, it need to be respected. Next is about the Myanmar. Myanmar में जो भी टेंशन चल रहा है, इस पर एक और भी आर्टिकल है, बट ये पूरा का पूरा जो इशू है इस आर्टिकल में बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन्ड है, तो इसको हम लोग बहुत डिटेल में एक एक पॉइंट को डिस्कस करेंगे कि क्या फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल है और मतलब जो भी जो भी कुछ पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी म्यांमार के अंदर हुई है, that we will try to understand. तो फरवरी फर्स्ट की बात की जाए तो म्यांमार आर्मी ने सीज़ किया पावर और जो पार्शियल डेमोक्रेसी, देखो पार्शियल डेमोक्रेसी इसलिए है क्योंकि डेमोक्रेटिक इलेक्टेड जो सरकार थी और जो मिलिट्री है, दोनों पावर शेयरिंग कर रहे थे, इसलिए वी आर सेइंग कि ये एक पार्शियल डेमोक्रेसी है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या किया गया कि अभी फ़िलहाल फरवरी फर्स्ट को मिलिट्री, जो म्यांमार की मिलिट्री है, उसने कू कैरी आउट कर दिया। अब यहाँ पे क्या है कि इससे पहले भी कई बार ऐसा हुआ है, मिलिट्री कू कैरी आउट किया गया है, डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड जितनी भी सरकारें हैं, चाहे 1962 में देखा जाए, 1988 है, 1990 में, तो जब भी आ, ऐसी स्थिति देखी गई है, मतलब पहले भी ऐसी तीन बार स्थिति हो चुकी है जहाँ पे डेमोक्रेटिक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड जो सरकार है उसको हटाकर मिलिट्री ने कू कैरी आउट किया है। March 2016 and January 2021, National League for Democracy led by Aung San Suu Kyi shared power with the military. तो यहाँ पे इलेक्शन हुए थे, उसके बाद से जनवरी 2021 तक जो पावर शेयरिंग देखने को मिली थी। ये एक बहुत ही बोल्ड एक्सपेरिमेंट था आ, क्योंकि जो विद इन इस कंट्री की बात की जाए, म्यांमार की बात की जाए, तो एक कॉम्प्लेक्स सोसाइटी है जहाँ पे डिफरेंट रिलीजन के लोग भी हैं, जैसे मुस्लिम्स भी हैं, रोहिंग्यास जिसे हम कहते हैं, या फिर बुद्धिस्ट भी हैं। Myanmar thus became a car driven by two drivers, दो ड्राइवर, एक तरफ डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड सरकार थी और दूसरी तरफ आपकी दूसरी तरफ आपकी मिलिट्री थी। Military action, its spokesman pointed out there was terrible fraud in the voter. तो अभी हाल में जो इलेक्शंस कंडक्ट किए थे तो ये हाईलाइट किया गया था कि जो पार्लियामेंट्री इलेक्शंस हुए थे नवंबर 2020 में, तो ये मिलिट्री का ये मानना था, क्योंकि पहले तो पावर शेयरिंग हो रही थी, तो उनका मानना था कि फ्रॉड हुआ है वोटर लिस्ट में, इन द वोटर लिस्ट, और क्योंकि मैक्सिमम जो मेजोरिटी है वो डेमोक्रेटिक इलेक्टेड सरकार के पास ही आई थी, सो उनका ये कहना था, मिलिट्री का ये कहना था कि काफ़ी ज़्यादा फ्रॉड हुआ है इलेक्शन में, claiming that this development would obstruct the path of democracy, ये डेमोक्रेसी के पाथ को अफेक्ट करेगा, ऐसा मिलिट्री का आ, क्लेम है। आर्मी डिक्लेयर्ड एन इमरजेंसी और सारा का सारा जो पावर है वो ट्रांसफ़र कर दी गई commander in chief Min Aung Hlaing जो है उनको ये सारा का सारा पावर ट्रांसफ़र कर दिया गया। अब ये जो डिसीजन दिया गया है उसके पीछे कोई लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल बैकग्राउंड भी नहीं है। पहली चीज़ तो यह है कि जो इलेक्टोरल इश्यूज हैं they need to be addressed and resolve by the relevant authority. Relevant authorities, कोई भी अगर इलेक्शन से रिलेटेड कोई ग्रीवेंसेस हैं तो that need to be addressed by the relevant authority, military leadership के द्वारा ये नहीं होना चाहिए। आर्टिकल 417 जो म्यांमार कॉन्स्टिट्यूशन का है वो प्रेसिडेंट को एम्पावर करता है करता है to proclaim emergency in consultation with the national national defence and security council, but ऐसा भी कुछ भी किया नहीं किया आ, आ, गया। Deeper reflection raises a fundamental question, what trouble the NLD military equation. क्या ऐसी चीज़ें हुई 2016 से 2021 तक जो कि जिसने जो एनएलडी और मिलिट्री के बीच का जो इक्वेशन है वो आपका अफेक्ट किया है। The fact that general swings into action hour before the newly elected parliament, मतलब क्योंकि इलेक्शन में हार हुई थी और जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है एनएलडी की, जो एनएलडी जो पार्टी है उसको मैक्सिमम वोट मिले थे और इलेक्शन में जीतने की वजह से अब पहला जो सेशन होना ही था उससे कुछ समय पहले ही इस प्रकार का एक्शन लेना, इसका मतलब कि मिलिट्री को ऐसा लगता था कि जो पावर शेयरिंग है उस पावर शेयरिंग में उसकी जो से है वो बहुत ही कम हो जाएगा और इस वजह से ये कू कैरी आउट किया गया है। सो, पहला जो एक पॉइंट हाईलाइट किया गया है कि आइडियोलॉजिकली जो दो सेगमेंट्स हैं ऑफ the political elite have been at war with each other. Army has a sense of entitlement to power on the ground that it secured independence. देखो दो डिफरेंट ओपिनियन है। मिलिट्री का एक अपना ओपिनियन है कि उसने इंडिपेंडेंस दिलवाया, उसने कंट्री को uh, तोड़ने से बचाया, uh, मतलब सेसेशन से बचाया, स्टेबिलिटी और डेवलपमेंट में एक रोल प्ले किया, तो वो एक अलग व्यू पॉइंट रखते हैं। एनएलडी की बात की जाए तो उन्होंने आ, मतलब जैसे सूकी की बात की जाए तो आ, उन्होंने मिलिट्री की रिस्पेक्ट तो की है, लेकिन उन्होंने हमेशा से फोकस किया है टुवर्ड्स the democracy की डेमोक्रेसी अटेन करना एक मेजर फोकस है। सेकेंड बात की जाए तो in political terms the fight is for the power, power की पावर के लिए सारी लड़ाई है। The army has been used to exercising power for long which yields its immense economic dividends too. तो आर्मी ने जो है the army has been used to exercise power, हमेशा से कू पहले भी कैरी आउट किया गया है। जो कंट्रोल है पावर का आर्मी के पास या मिलिट्री के पास भी हमेशा से रहा है और उस पावर को हमेशा से वो मेंटेन करना चाह रहा। अभी फ़िलहाल के इलेक्शन के बाद से यह हाईलाइट कर किया गया कि या फिर जैसे भी वोटिंग हुई है इससे ये पता चला कि जो म्यांमार की आर्मी है वो पावर एक तरीके से लॉस कर रही है और एनएलडी के पास पावर आपकी आ रही थी। Presidential ambition, future of senior general Min Aung Hlaing की बात किया जाए तो उन्हें भी जुलाई में ही आपका रिटायर होना था, एक्सटेंशन के लिए मना कर दिया गया था। तो जो ये सीनियर जनरल है इनको भी लग रहा था कि अब उनके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है पावर रिटेन करने का, ये भी एक फैक्टर हो सकता है ऐसा कू कैरी आउट करने के लिए। तो military leadership understand the people psyche psyche well, मतलब वो लोगों के बारे में भी जानते हैं, जिसमें अगर देखा जाए तो पूरी सोसाइटी बर्मन्स हैं या बुद्धिस्ट हैं और कुछ इथनिक माइनॉरिटीज़ हैं। लेटर की बात की जाए जो इथनिक माइनॉरिटीज़ हैं they always generally oppose to a strong central government, वो हमेशा से नहीं चाहेंगे कि स्ट्रॉन्ग सेंट्रल गवर्नमेंट होना चाहिए। अब इंडिया की बात की जाए कि uh, इंडिया के लिए ये है कि इंडिया ने हमेशा ये एक पॉलिसी अपनाई है कि वो किसी भी देश के इंटरनल मैटर्स में इंटरफेयर नहीं करेंगे और आ, आ, मतलब जो भी स्टेप्स लिए जाएंगे, कोई भी जो देश है वहाँ पे, जैसे म्यांमार है, अगर वहाँ पे पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होती है तो इंडिया के लिए भी सही नहीं है। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी और मिलिट्री का जब प्रेजेंस होगा तो चाइना भी, जैसे for example China Myanmar economic corridor जो बनाने की को, कोशिश करेगा, उसमें हो सकता है कि मिलिट्री उस चाइना की सपोर्ट कर दे। अगर चाइना मिलिट्री का सपोर्ट कर दे तो वो पावर को मेंटेन कर पाएगा म्यांमार के विदिन। तो इंडिया के बहुत क्लोज चाइना प्रेजेंस हो सकता है, है चाइना अपना इन्फ्लुएंस म्यांमार के अंदर बढ़ा सकता है, जो कि इंडिया के लिए ठीक नहीं है। लेकिन फिर भी इंडिया ने हमेशा एक पॉलिसी अपनाई है कि वो कहीं भी नॉन इंटरफेयर, मतलब वो इंटरफेयर नहीं करेगा। सो एक रिलेशन को मैनेज करना, पहले भी ऐसा हुआ है, इंडिया ने अपने रिलेशन को मैनेज किया है, कुछ उसी तरीके से वो अपने रिलेशन को फ्यूचर में भी मैनेज करेगा।
नेक्स्ट जो है काफ़ी सारे आर्टिकल्स, एक दो आर्टिकल्स आपके बजट के ऊपर हैं। कल बहुत डिटेल डिस्कशन हमारा बजट पे हुआ था, एक एक पॉइंट्स मैंने आपसे डिस्कस किए थे और यहाँ भी कुछ कुछ पॉइंट्स हैं जो हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, बट यहाँ पे मैक्सिमम जो है आपका ओपिनियंस ही दिए हुए हैं और वही सारी बातें जो कल मैंने आपसे डिस्कस की थी वही है। तो वो आप लोग कल का सेशन ज़रूर से देखो, उसमें बजट पूरे तरीके से एक्सप्लेन्ड है। आ, बाकी बहुत सारे जो ओपिनियंस है वो आपके आते रहेंगे, तो जो रेलिवेंट होगा that we will discuss. तो यहाँ पे वॉशिंगटन कंसेंसस के बारे में लिखा हुआ है। वॉशिंगटन कंसेंसस का मतलब क्या है? Refers to a set of free market economic policies supported by prominent financial institutions. Free market economic policies हैं जो कि सपोर्ट की जाती हैं आईएमएफ के द्वारा, वर्ल्ड बैंक के द्वारा, यूएस ट्रेजरी के द्वारा। और ब्रिटिश इकोनॉमिस्ट जिनका नाम जॉन विलियमसन था, उन्होंने टर्म वॉशिंगटन कंसेंसस दिया था 1989 में। तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। क्वेश्चन देखते हैं, what role technology can play in controlling left wing extremism. Left wing extremism को कंट्रोल करने में क्या रोल प्ले किया जा सकता है टेक्नोलॉजी का। तो ये आप आंसर सेंड कर सकते हो Telegram channel daily dose with S dot Pandey. इस सेशन का पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं SP current affair Telegram channel, link description box में दिया है, लिंक को क्लिक करना है, वहाँ पे नीचे जाओगे आपको जो पीडीएफ है वो अवेलेबल हो जाएगा। सो आज के लिए इतना ही। Request each of you like जरूर करें, शेयर जरूर करें, लेट्स क्रैक UPSC CSE को जरूर से सब्सक्राइब करें। Science tech daily five M series के लिए द कंसेप्ट यूट्यूब चैनल से आप मुझसे, द कंसेप्ट यूट्यूब चैनल पे आप मुझसे जुड़ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। Thank you everyone and let's crack it.